हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं अनीश, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो के अंदर। दोस्तों आप सभी को पता है कि जो भी नई अपडेट आती है मेरी कोशिश रहती है कि आप सभी को उस नई अपडेट के बारे में यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराना। तो आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे LPNT wallet के अंदर एक अपडेशन आई है, उसमें आपको NFT का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा और नई NFT को आप बाय कैसे कर सकते हो सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा लाइव करके। एक एक स्टेप को आपको फॉलो करना है, आपको स्टेकिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो फाइनली दोस्तों शुरू करते हैं हम आज की इस नई वीडियो को। सबसे पहले आपको क्या करना है, LPNT wallet को अपडेट करना है। सेकंड आपको क्या करना है, L P N token dot net को यहाँ पे लॉगिन करना है और आईडी पासवर्ड के साथ जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन करते हो तो आपको जो इंटरफेस है वो यहाँ पे कुछ इस तरह से शो करेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे राइट हैंड की तरफ थ्री लाइन दिखाई देगी, इस थ्री लाइन्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो सेकंड ऑप्शन आपको मिलेगा LPNT STAKING का। LPNT STAKING पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दिखाई देंगे। तो सेकंड जो ऑप्शन एक नया ऑप्शन ऐड ऑन हुआ है वेबसाइट के ऊपर बाय NFT का। अगर आपको नई NFT buy करनी है, उसको स्टेकिंग करनी है, तो आपको क्या करना है, बाय NFT के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप बाय NFT ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपको जो इंटरफेस है वो यहाँ पे कुछ इस तरह से शो करेगा। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको सेलेक्ट करना है कि आप यहाँ पे कितने से स्टार्टिंग करना चाहते हो। तो सिंपली मैं यहाँ पे हंड्रेड डॉलर की जो स्टेकिंग है वो मैं यहाँ पे आपको भी करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको ये ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बाय नाउ करना है। जैसे ही आप यहाँ पे बाय नाउ करते हैं, अब आपकी चॉइस है यहाँ पे कि आप 18 महीने के लिए स्टेकिंग करना चाहते हो या फिर 36 महीने के लिए स्टेकिंग करना चाहते हो। और इसमें आपको दो ऑप्शन और दिखाई देते हैं। अगर आप USLD हैं आपके LPNT wallet के अंदर तब भी आप यहाँ इसे स्टेकिंग कर पाओगे। अगर आपके पास LPNT है तब भी आप यहाँ पे इसकी स्टेकिंग कर पाओगे। तो अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, 18 मंथ के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए 36 महीने का भी ऑप्शन मिल जाता है, आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हो अपने अनुसार। उसके बाद अगर आपको यहाँ पे USLD की जगह LPNT आपको सेलेक्ट करना है तो आपको जो पेमेंट है वो LPNT के रूप में ही आपको पे करनी पड़ेगी। तो मैं अभी यहाँ पे सिंपली USLD के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और नीचे आपको बाय नाउ का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको USLD को सेलेक्ट करके और टेन्योर सेलेक्ट करना है। उसके बाद बाय नाउ का ऑप्शन मिलता है, बाय नाउ आपको सिंपल इसको कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे बाय नाउ करते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए एक क्यूआर कोड यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर शो करेगा। आपके पास देखिए यहाँ पे दो चॉइस है, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेते हैं तब भी बेस्ट है, अगर आप स्क्रीनशॉट नहीं लेते हैं तब आपको क्या करना है, तब आपको किसी और दूसरे मोबाइल फ़ोन से इसको स्कैन करना है। तो सिंपली अभी मैं क्या करता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेता हूँ उसके बाद आपको क्या करना है, LPNT wallet को लॉगिन करना है। जिस भी वॉलेट में आप यहाँ पे जिस भी अकाउंट की स्टेकिंग करना चाहते हो NFT के अंदर, तो मैंने उसी अकाउंट को यहाँ पे क्या किया है, सिंपल लॉगिन किया है। लॉगिन करने के बाद आप देख सकते हो बैलेंस मेरे पास है LPNT की फॉर्म में भी है और USLD की फॉर्म में भी है। तो मैंने वहाँ पे USLD को सेलेक्ट किया था, तो सिंपली मेरे पास जो बैलेंस है वो यहाँ पे 1900 USLD मेरे पास अभी है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टेक का ऑप्शन दिखाई देगा, स्टेक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप स्टेक के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो NFT का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हो उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन दिखाई देंगे, कैमरा और गैलरी। अब मैंने आपको बताया था कि अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, उसके साथ भी आप इजीली यहाँ पे पेमेंट कर पाओगे। तो मैंने वहाँ पे स्क्रीनशॉट लिया था, तो मैं गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, आपको क्या करना है, उस स्क्रीनशॉट को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सिंपली सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे राइट हैंड की तरफ एक टिक मार्क का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो जो भी इंफॉर्मेशन होगी आपकी NFT की, कि आप कितने के साथ यहाँ पे स्टार्टिंग कर रहे हो अपनी NFT की, तो वो सारी डिटेल आपको यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर ऐसे शो करेगा। अगर आपको ये सेम बाय करनी है तो आपको क्या करना है, सिंपल बाय नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप बाय नाउ करते हैं तो आपकी जो NFT है वो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुल परचेज यहाँ पे हो चुकी है। जैसे ही यहाँ पे आपकी सक्सेसफुल NFT buy हो जाएगी, आपके वॉलेट की तरफ से यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आपको स्क्रीन के ऊपर शो करेगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पे जो बैलेंस है मेरा, वो यहाँ बैलेंस भी आप देख सकते हो, उन्नीस सौ डॉलर थे मेरे पास यहाँ पे, तो अब यहाँ पे अठारह सौ तेईस डॉलर यहाँ पे रह चुके हैं। अब देखिए अब आपको क्या करना है, सिंपली अपनी जो वेबसाइट है L P N token dot net उसको यहाँ पे लॉगिन करना है। जैसे आप यहाँ पे लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक शो करेगा कि जो आपकी पेमेंट है वो यहाँ पे सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी है और आपकी जो भी डिटेल होगी वो आपकी स्क्रीन के ऊपर ऐसे आपको विजिबल होगी। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल इसको होम के पेज पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपको इनवॉइस देखने को मिलेगी आपकी स्क्रीन के ऊपर। अब अगर आप इनवॉइस भी देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे इसको साइड में थोड़ा स्क्रॉल करते हो जैसे ही, तो व्यू NFT का एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको। अगर आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन चेक करनी है ब्लॉकचेन के ऊपर तो आप व्यू NFT के ऑप्शन पे सिंपल इसको क्लिक कर सकते हो। अब देखिए मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ, व्यू NFT के ऑप्शन पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो आप वैसे ही BSC scan के ऊपर आप रिडायरेक्ट हो जाओगे। अब यहाँ पे देखिए टाइम भी आ जाएगा, आपकी जो भी डिटेल होगी, ट्रांजैक्शन हैश भी आपको देखने को मिलेगा, सारी डिटेल आपको BSC scan के ऊपर देखने को मिलेगी। आप जाके सिंपली अपने ट्रांजैक्शन को चेक कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए मैं होल्डर्स में आ चुका हूँ और जो मैंने ट्रांजैक्शन की थी वो यहाँ पे देखिए जो मेरा टोकन आईडी नंबर था वो मेरा सात हज़ार सात सौ था। तो मैं यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर दिखा भी रहा हूँ और यहाँ पे इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही देखिए मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो यहाँ पे देखिए बैलेंस भी मेरे को दिखा रहा है कि आपने यहाँ पे बाय सिंपली कर चुके हैं और आपके पास यहाँ पे जो क्वांटिटी है वो आखिरकार कितनी क्वांटिटी आपने यहाँ पे बाय की है। आज की वीडियो के अंदर हमने बात की कि आप नई NFT को बाय कैसे कर सकते हो। हर एक स्टेप मैंने आपको करके दिखाया है। अगर आपको फिर भी कोई इश्यू आता है तो आप मुझे टेलीग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हो। और अब तक अगर आप हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो जुड़ सकते हो, क्योंकि वहाँ पर जो भी लेटेस्ट अपडेट होती है मैं सबसे पहले टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको सेंड करता हूं और उसके बाद मैं आप सभी के लिए वीडियो लेके आता हूं।
अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जितने भी आपके पास ग्रुप है, आपके फ्रेंड्स हैं, उन सभी के पास आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो।